गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वनकम, जय हिंद दोस्तों। और आज सुबह सुबह एक न्यूज़ मिली, उसको भी डिस्कस करेंगे और उनको श्रद्धांजलि भी देंगे। हमारे सिंगर के के जी की डेथ हो गई, इससे पहले फेमस पंजाबी सिंगर मूसेवाला जी की हत्या हो गई, तो शायद ये म्यूज़िक इंडस्ट्री पे एक बहुत बड़ा दुखों का पहाड़ टूट गया है। और के के की डेथ सडन डेथ हुई है, कार्डियक अरेस्ट हुआ है, हो सकता है हार्ट अटैक हुआ हो, हो सकता है इसके पीछे भी कोविड का, पोस्ट कोविड का हाथ हो, कुछ कह पाना मुश्किल, लेकिन डिस्कस करूंगा इसको भी कि सडन कार्डियक अरेस्ट इतने ज़्यादा क्यों हो रहे हैं, यंग पेशेंट्स में इतनी डेथ क्यों हो रही है, पहले बता दूं। और आज खबरें काफ़ी सारी हैं, ज़्यादातर थोड़ी दुख भरी खबरें ज़्यादा हैं, सुख भरी खबरें कम हैं। सत्ताईस सौ पैंतालीस केसेज आए हैं, अठारह हज़ार एक्टिव केसेज हैं, करीब करीब छः डेथ हुई हैं। One ninety three point four three crore vaccine लग चुकी हैं। ज़्यादातर जो केसेस इस समय बढ़ रहे हैं वो आ, हमारे महाराष्ट्र और केरला और तमिलनाडु का कर्नाटका की वजह से बढ़ रहे हैं। महाराष्ट्र में 711 केसेस आए हैं, अकेले मुंबई में 500 से ऊपर केसेस हैं। केरला में 726 केसेस आए हैं, दो डेथ हुई हैं। कर्नाटका 197, तमिलनाडु 98, आंध्रा 10, यूपी 95, वेस्ट बंगाल 49। दिल्ली में तीन सौ तिहत्तर केसेस आए हैं और हमारा पॉजिटिव रेट 2.15 परसेंट है। तो दिल्ली फिर भी काफ़ी हद तक धीरे धीरे संभल चुकी है और यही दिल्ली वाला रुख अब उधर चला गया है महाराष्ट्र केरला में। ओडिशा में तीन, राजस्थान में 53, गुजरात 45, छत्तीसगढ़ में 12, एमपी में 20 और हरियाणा 161, तेलंगाना 59, पंजाब 13, गोवा 29। ये थोड़ा चौंकाने वाला है, गोवा में जो 29 केसेस आ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग पूरे इंडिया से इस समय घूमने के लिए, भले ही गर्मी बहुत ज़्यादा है तो गोवा जा चुके होंगे, तो कहीं ना कहीं उसका असर भी देखने को मिलेगा। यूके 16 और चंडीगढ़ 23। अब मुझे भी चंडीगढ़ जाना है और मैं फ्लाइट से जा रहा हूँ। अब मुझे नहीं पता कि वहाँ पे कोविड का रिपोर्ट मांगी जाएगी, नहीं जाए मांगी जाएगी, वैक्सीन का स्टेटस मांगा जाएगा, नहीं मांगा जाएगा। एक बात मैं पूछना चाहता हूँ, ये जो इंडिया के जितने भी बड़े बड़े अधिकारी हैं, स्वास्थ्य अधिकारी या इनसे रिलेटेड, कि जब आप ट्रेन से किसी शहर में जाते हो तो आपसे कोई कुछ नहीं पूछता, ना आपका वैक्सीनेशन कार्ड मांगता है, स्टेटस मांगता है, ना आपका कोविड टेस्ट मांगता है, फिर फ्लाइट से क्यों? क्या कोविड सिर्फ फ्लाइट से फैलता है क्या? अजीबोगरीब दास्तां है। आप रेलवे स्टेशन पे जाओ कोई मास्क नहीं लगाता, लेकिन अगर आप फ्लाइट से जाओगे तो पता नहीं क्यों। शायद आपको लगता है कि यहाँ पे अमीर लोग आते हैं, इनसे निचोड़ लो जो निचोड़ना है। बहुत अजीबोगरीब कहानी है भाई, समझ में नहीं आता।
पता नहीं है, मुझे भी अपना स्टेटस नहीं पता कि कोविड टेस्ट करा के जाना पड़ेगा, आज मुझे दोबारा देखना पड़ेगा जाके। तो मैं जा रहा हूँ चंडीगढ़ और वहाँ से जाऊँगा शिमला और करीब चार पाँच छः को मेरा ऑफ रहेगा, क्लिनिक का बंद रहेगा, पहले आपको बता दूँ। इधर बीजिंग में पाँच नए केसेस आए हैं, लेकिन शंघाई में लॉकडाउन खुलने जा रहा है, तो बधाई हो आप सभी को। तो देखो यार, कहीं पे भी लॉकडाउन हो, अगर वो खुल रहा है तो अच्छी बात है, हमारे पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी के लिए अच्छी बात है। और भारत की इकोनॉमी से रिलेटेड एक गुड न्यूज़ ये है कि भारत में जो ग्रोथ हुई है वो उम्मीद से थोड़ी ज़्यादा हुई है और जो फिस्कल डेफिसिट थी वो उम्मीद से कहीं कम है। तो उम्मीद से आंकड़े थोड़े अच्छे आए हैं भारत के। और भारत मुझे लगता है कि इस को इस कोविड में अगर किसी कंट्री की इकोनॉमी सबसे सही रही है तो वो भारत ही है, मुझे ऐसा लगता है। तो बल्ले बल्ले शाबा शाबा, ठीक है, इंडिया दी हो गई, वाह भाई वाह। और डब्ल्यू एच ओ ने एक वार्निंग दी है, उन्होंने ये बोला है कि जी monkey pox जो केसेस अभी आपको दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है ये टिप ऑफ आइसबर्ग हो, मतलब कि नीचे हो सकता है बहुत बड़ा पहाड़ हो, आपको सिर्फ ऊपर एक टिप दिखाई दे रही है, मतलब केसेस काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं। और एसिम्टोमेटिक monkey pox के केसेस क्या हैं या नहीं है, इसके बारे में कुछ नहीं पता किसी को। सच बताऊं तो डब्ल्यू एच ओ को भी ज़्यादा नहीं पता, वो यही कहना जी हमें भी नहीं पता अगला क्या पेंडेमिक आएगा monkey pox की वजह से नहीं आएगा, किसी को कुछ नहीं पता। हालांकि monkey pox ज़्यादातर होमोसेक्सुअल में फैलता है, फिर भी क्लोज कॉन्टैक्ट से भी फैल सकता है। अभी तक शायद दो तेईस कंट्रीज में मिले हैं और पाँच सौ के आसपास केसेस मिल चुके हैं। फ्लू लाइक इलनेस होती है और इसके बाद स्किन रैशेज लीजन्स निकल आते हैं हाथ पैरों में, ज़्यादा कॉमन है। तो ये बहुत कोई ऐसी सीरियस इलनेस तो नहीं है, माइल्ड इलनेस है, लेकिन फिर भी क्योंकि अभी कोविड से ही हम पार नहीं पा पाए, इधर monkey pox भी अगर आ गया तो थोड़ी दिक्कत वाली बात हो सकती है। केरला केरला में स्कूल दोबारा से रीओपन होने जा रहे हैं, तो ठीक है, जय हो केरला मैया। नॉर्थ कोरिया में ninety three one eight zero cases मिले हैं। अब मैं आता हूँ उस मुद्दे पे। <clears throat> दो आज मुद्दे हैं, एक ये मुद्दा भी है कि क्या स्ट्रेस आपकी इम्यूनिटी पे एडवर्स इफेक्ट डालता है। कोविड में एक स्टडी हुई है जिसमें बताया गया कि जिन जिन लोगों को एक्यूट स्ट्रेस था, किसी वजह से बहुत तनाव में रहते थे, उनमें इम्यूनिटी उनकी हैम्पर हुई और उनकी इम्यूनिटी ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिखाया कोविड में। तो कुल मिला के सब बातों की एक बात है कि मेंटल हेल्थ भी आपकी इम्यूनिटी पे असर डालती है। इस पर मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, लेकिन ये बात मैं पहले बोल चुका हूँ कि मेंटल हेल्थ बहुत असर डालती है आपकी इम्यूनिटी के ऊपर। लोगों को लगता है कि हम ये विटामिन खा लें, वो विटामिन खा लें, ये कर लें, वो कर लें, लेकिन रात को हम दारू भी पी लें और मेंटल हेल्थ भी हमारी ख़राब रहे, डिप्रेशन एंग्जाइटी के शिकार हैं, नींद नहीं आती है, ये सब कहीं ना कहीं आपकी इम्यूनिटी पे एडवर्स इफेक्ट डालते हैं। इसीलिए मैंने जब आपको अपना एक वीडियो बताया था जिसमें अपनी फिटनेस का राज बताया था, तो मैंने बताया था मैं ये तीन सप्लीमेंट लेता हूँ, रात को मैं नींद अच्छी आए, मुझे माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है तो मैं एक माइल्ड सी कोई मेडिसिन लेता हूँ। वो सब बड़े लोगों ने पूछा कि सर आप क्या लेते हो, आप क्या लेते हो, तो मैं ऐसे बता नहीं सकता हूँ, ठीक है, वो बताना ठीक नहीं है, हर एक की मेडिसिन अलग अलग होती है। पर कहीं ना कहीं लोग मेंटल हेल्थ को भूल जाते हैं, जब वो इम्यूनिटी की बातें करते हैं तो मेंटल हेल्थ को कहीं नेगलेक्ट कर देते हैं। तो मेरे हिसाब से मेंटल हेल्थ भी उतनी ही ज़रूरी है जितनी फिजिकल हेल्थ, ठीक है। और अब आते हैं मिस्टर हम लेट श्री के के पहले के के अग्रवाल जी गए और अब के के भी चले गए। ठीक एक साल के बाद ऑलमोस्ट। के के की जो हुआ कल एक कंसर्ट के जो उनका एक म्यूजिकल प्रोग्राम था कलकत्ता में शायद, उसके एकदम से बाद उनको वो हो गया कार्डियक अरेस्ट हुआ और वो उनको बचाया नहीं जा पाया। जब हॉस्पिटल ले गए तो ब्रॉड डेड थे। आखिर क्या हुआ होगा? मोस्ट लाइकली हार्ट अटैक ही हुआ होगा, ठीक है। तो अब पिछले कुछ दिनों में इतने ज़्यादा हार्ट अटैक देखने को मिल रहे हैं यंग पेशेंट्स में, चाहे वो सिद्धार्थ हो, चाहे वो आ, उसके अलावा भी कई लोगों को ये सब प्रॉब्लम्स हुई हैं, चाहे वो हमारे आज तक के एक पत्रकार थे, चाहे ये अब ये के के की डेथ, इससे पहले भी कई यंग लोगों में गुना गया कि इतनी सेलिब्रिटीज़ को हार्ट अटैक हुआ। तो कहीं ना कहीं कल भी मैंने बोला था कि जो चार धाम की यात्रा है वहाँ पे भी एक सौ सत्ताईस सत्ताईस दिनों में करीब 102 लोगों की डेथ हो चुकी है और ये सब पोस्ट कोविड की वजह से ऐसा हो रहा है। तो मैं ये मान मैं मैं ये मानता हूँ कि जी पोस्ट कोविड ने हार्ट हेल्थ के ऊपर बहुत बुरा असर डाला है और हो सकता है कि इसमें पोस्ट कोविड का हाथ हो के की डेथ में। और आप लोगों को क्या करना है, मैं सभी को बोलता हूँ कि अगर आपके प्री डिस्पोजिंग फैक्टर हैं, मतलब आपकी फैमिली हिस्ट्री है, आपको शुगर है, आपको बीपी है, आप स्मोक करते हो, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है, अगर आपके कुछ ऐसे फैक्टर हैं तो अपने बार रूटीन टेस्ट जरूर करा लें। और अगर आपकी उम्र चालीस साल से ऊपर है तो अपनी एक बार सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी भी करा के देख लें। और अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है यंग डेथ की या फैमिली में यंग हार्ट अटैक की हिस्ट्री है कि यंग या मिडिल एज में हिस्ट्री है हार्ट अटैक की, तो अपना सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी ज़रूर कराएं। और सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी हम दिल्ली में करा के दे रहे हैं फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ, जो मैं मैंने टाई अप किया हुआ है स्टार हेल्थ स्टार एक्सरे में, इमेजिंग एक्सरे जो तिलक नगर में है। तो अगर आपको किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कॉन्टैक्ट कर सकता है। लेकिन सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी के अलावा और भी टेस्ट हैं, एक बार अपना H S C R P भी करा के देख लें, अपना होमोसिस्टीन लेवल करा के देख लें, अपने लिपिड प्रोफाइल करा के देख लें, एक बार कंप्लीट हेल्थ चेकअप जरूर कराएं। मैं सभी लोगों को बोलूँगा कि इस पोस्ट कोविड में जीना थोड़ा और मुश्किल हो गया पहले से। इसने जो वायरस ने हमारी बॉडी पर असर डाला है तो आपको उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अब वो नहीं है कि आप काम करेंगे और आके सो जाएंगे, वो नहीं भाई, आधा पौना घंटा आपको अपने ऊपर देना ही पड़ेगा, खाने पीने में बहुत ध्यान देना पड़ेगा, एक्सरसाइज रेगुलर करनी पड़ेगी, वॉक रेगुलर करनी पड़ेगी, सब कुछ करना पड़ेगा अगर आप जीना चाहते हो तो। क्योंकि ये धीरे धीरे कोविड, मुझे ऐसा लगता है कि पहले कोविड ने एकदम से मारा और अब धीरे धीरे उसका असर आ रहा है। तो बस मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि अलर्ट रहिए। मैंने भी जिम ज्वाइन किया हुआ है और एक्सरसाइज धीरे धीरे करें, एकदम से ना करें, क्योंकि और अपनी एक्सरसाइज प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक बार डॉक्टर से मिल जरूर लें, अपने बॉडी के सारे टेस्ट जरूर करा लें, ईसीजी, इको, अगर आपको प्री डिस्पोजिंग फैक्टर हैं तो, मतलब पहले से कोई बीमारियां हैं तो अपने सारे टेस्ट करा के तब कोई फिटनेस प्रोग्राम करें, तब वेट लिफ्टिंग करें या कुछ भी हैवी एक्सरसाइज करनी है तब करें। और आ, मैं तो ये बोलता हूँ हमेशा कि धीरे धीरे बढ़ाएं, जो भी करें धीरे धीरे करें, उसको एकदम से ना करें। तो ये था आ, आज का गुड न्यूज़ तो नहीं था, Bad News ही थी ज़्यादातर। और चलो मैं जा रहा हूँ अब, मिलूंगा आपको अब पता नहीं चार पाँच छः तारीख में मैं बाहर हूँगा तो मैं कैसे वीडियो बना के गुड न्यूज़ का आपको डाल पाऊँगा। थोड़ा सा मुश्किल काम तो है मेरे लिए, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगा जहाँ पे भी रहूँ आप लोगों के टच में रहूँ। और ठीक है जी, के के जी की के लिए प्रे करेंगे, यही बोलेंगे ओम शांति ओम शांति ओम शांति। और उनका वो गाना, हम रहे या ना रहे कल, याद आएंगे वो पल पल, हो प्यार के पल, है ना। तो के के सर, सर मेरे लिए तो सर ही हो आप, है ना, गुरु थे आप म्यूज़िक के, भले ही मेरे से छोटे थे, चौवन साल की उम्र थी सिर्फ उनकी, आ, लेकिन दिल बहुत उदास हो जाता है ऐसी न्यूज़ सुन के जब यंग डेथ हो रही है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ यार, मेहनत करो थोड़ा, अपनी बॉडी पे मेहनत करो, काम वाम होते रहेंगे, काम वाम सब चलते रहेंगे साथ में, लेकिन बॉडी है, हेल्थ है तो सब कुछ है, इस बात को जान लो आप, ठीक है। और किसी भी एडिक्शन से दूर रहो, सिगरेट, शराब, शराब ठीक है कभी कभार हो गया माइल्ड मॉडरेट तो ठीक है, लेकिन ओवर ये सब करके फिर आपको पता भी नहीं चलता कि आप और क्या क्या कर जाते हो शराब के नशे में, ठीक है। Thank you very much. आपका अपना मुन्ना भाई M B B S, bye, thank you, शुक्रिया।